Hello friends, welcome to Online Study Kingdom. तो दोस्तों, करंट अफेयर्स सीरीज में हम लोग आज की इस वीडियो में टेस्ट नंबर टू को कवर करेंगे। प्रीवियस यदि आपने कवर नहीं किया है तो Playlist का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर के कवर कर सकते हैं। चलिए, पहला प्रश्न आपके सामने है कि Indian Institute of Millets Research is situated in, तो भारतीय बाजरा अनुसंधान जो स्थित है वो कहाँ पर है? तो सिचुएटेड आपको बताना कहाँ पर होगा। यहाँ हैदराबाद की स्पेलिंग थोड़ा H Y D E R A Hyderabad, ठीक है, यह स्पेलिंग होगी। तो कहाँ पर आपको बताना है कि सिचुएटेड कहाँ पर है। आई I M R, तो न्यू दिल्ली है, हैदराबाद है, हिसार है या भोपाल है। यहाँ पर आपका राइट आंसर बन जाएगा हैदराबाद तेलंगाना में। ऑप्शन बी आपका सही जवाब है। और कब ये संस्थान जो है इस्टेब्लिश हुआ, तो पहली बार उन्नीस सौ अट्ठावन में। ऑप्शन यहाँ पर आपका बी सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि भारत श्री योजना जो संबंधित है वह किससे है? Bharat Shri scheme is related to, तो भारत श्री, ठीक है, श्री यस का मतलब यहाँ पर होगा shared, S H R E D, shared repository, R E P O S I T O R Y of I से हो जाएगा inscription, inscriptions, P T I O N S, inscriptions यानी पांडुलिपि। तो प्राचीन पांडुलिपियों का डिजिटलीकरण से संबंधित है। ऑप्शन यहाँ पर आपका बी आपका राइट आंसर बन जाएगा। तो ये आपने सब बजट में कवर किया है ना, स्कीम सब ये सब आगे बढ़, तो बी ऑप्शन आपका सही जवाब है। मिष्टी योजना, तो मिष्टी भी आप बजट में देखे होंगे। Mishti scheme is related to, Mishti योजना का संबंध किससे है आपको बताना है। चार ऑप्शन आपके पास दे रखे हैं। समुद्र तट के किनारे मैंग्रोव वृक्षारोपण करना है, देश में पर्यटन को बढ़ावा देना है, या वह सशक्तिकरण से संबंधित है या महिला सशक्तिकरण से संबंधित है। मिष्टी, तो मिष्टी, मिष्टी का फुल फॉर्म क्या है? The mangrove initiative for shoreline habitats and tangible incomes. तो मैंग्रोव से संबंधित है, तो समुद्र तट के किनारे मैंग्रोव वृक्षारोपण करना है। ऑप्शन यहाँ पर आपका ही राइट आंसर बन जाएगा। ये भी स्कीम आपकी क्या है, बजट्स में ही थी तेईस चौबीस। अगला है संयुक्त राष्ट्र द्वारा इस वर्ष को अंतर्राष्ट्रीय वर्ष के रूप में मनाया जा रहा है। तो which year is being celebrated as the international years millets by United Nation. तो मोटा अनाज जो वर्ष है यूनाइटेड नेशन के द्वारा किस वर्ष घोषित किया गया है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर बन जाएगा वर्ष दो हज़ार तेईस है। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी सही जवाब बन जाएगा।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से बजट 2023-24 के संदर्भ में गलत विकल्प का आपको चयन करना है। Find out the false option regarding budget 2023-24। पहला कथन है कि प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना फोर की शुरुआत की गई है, बात बिल्कुल सही है। यूनिटी मॉल जो संबंधित है वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के उत्पाद को बढ़ावा देने के लिए है, यूनिटी मॉल की बात की गई है, है ना। तो अपना नेशनल ही नहीं बल्कि इंटरनेशनल यानी इंटरनेशनल निर्यात को भी बढ़ावा देने के लिए यूनिटी मॉल है, बात की गई है बजट में। उज्ज्वला योजना के तहत 9.6 करोड़ एलपीजी कनेक्शन भी बांटे गए हैं। यह कथन तीनों की तीनों अपने आप में सही है। चौथा दिया है कि आयकर से छूट के लिए आय की जो सीमा है वो 5 लाख वार्षिक है, तो 5 लाख में कितना कर दिया गया है, 7 लाख रुपए है, 7 लाख रुपए। ठीक है, जो कि आप स्लैब रेट देखते हैं तो 0 से लेकर के 3 तक जो है नील बताया गया है। तो इसमें थोड़ा कॉन्ट्राडिक्शन ये रहेगा कि आपको कोई यदि आप जो है रिबेट नहीं लेते हैं तभी आपको मिलेगा 7 लाख तक। ठीक है, कोई रिबेट विबेट लेंगे तो आपको जो है 3 लाख। कुल मिला के बस आप फैक्ट याद रखो कि जो आय की जो सीमा है वह 7 लाख हो गई है 5 लाख की जगह। ठीक है, तो डी ऑप्शन यहाँ पर अपने आप में गलत रहा है, तो डी आपका सही जवाब बन जाएगा। अगला प्रश्न है कि अमेरिका ने किस प्रावधान के तहत भारतीय उत्पादों पर शुल्क मुक्त आयात को रद्द कर दिया है? Under which provisions did the US revoke the duty free imports on 50 Indian products? तो किस प्रावधान के तहत 50, यहाँ पर आप 50 कर लीजिए, 50 भारतीय उत्पादों पर शुल्क मुक्त आयात को क्या है, रद्द कर दिया है। तो 50 इंडियन जो प्रोडक्ट रहे जिस पर की ड्यूटी नहीं देनी पड़ती तो उसको क्या है, रिवोक कर लिया गया। तो किस सिस्टम के तहत है, किस प्रावधान के तहत यहाँ पर बताना है। तो यह प्राथमिकता की सामान्यीकृत प्रणाली है, यानी जनरलाइज्ड सिस्टम ऑफ प्रेफरेंस है जीएसपी के तहत। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी राइट आंसर बन जाएगा। अगला प्रश्न है कि आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार वित्तीय वर्ष 2023-24 में अनुमानित जीडीपी वृद्धि दर कितनी होगी? तो इकोनॉमिक सर्वे से पूछा गया प्रश्न है कि जो भारत की जो अनुमानित जीडीपी वृद्धि है, जीडीपी ग्रोथ रेट है, वह फाइनेंशियल ईयर 2023-24 के लिए कितनी होगी? तो आप जानते हैं सर्वे में कहा गया कि जो भारत की जीडीपी विकास दर है वो 6 से लेकर के 6.8% तक जो है रहेगी, जो कि वैश्विक आर्थिक और राजनीतिक घटनाओं पर निर्भर होगी। और जो वास्तविक 2024 के लिए जो वास्तविक आधार होगा वो 6.5% रहेगी। राइट आंसर आपका यहाँ पर बी ऑप्शन सही जवाब बन जाएगा।
ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, बजट 2023-24 के अनुसार शहरी अवसंरचना विकास निधि का प्रबंधन जो किया जाएगा वह किसके द्वारा? According to budget 2023 and 4 23 24 the urban infrastructure development fund will be managed by. तो शहरी अवसंरचना की बात की जा रही तो नेशनल हाउसिंग बैंक होगा। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी राइट आंसर बन जाएगा, राष्ट्रीय आवास बैंक। इन चारों को डिटेल आप अच्छे से कवर कीजिए, इनसे संबंधित तथ्य भी आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। सिडबी हो, नाबार्ड हो, है ना, मुद्रा बैंक है, वर्ल्ड बैंक है, डब्ल्यू टी ओ हो, I am F है, इन सब के बारे में अच्छे से कवर कीजिए। खासकर स्थापना वर्ष मिलान करने को दे देते हैं, मुख्यालय भी पूछ लेते हैं। आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर जो आपका अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड है वह मैनेज किसके द्वारा होगा? तो यह नेशनल हाउसिंग बैंक है, एन एच बी, राष्ट्रीय आवास बैंक। अगला प्रश्न नंबर है नाइन, विदेश व्यापार नीति दो हज़ार तेईस चौ-, दो हज़ार तीस के अनुसार सरकार ने दो हज़ार तेईस चौबीस के अंत तक कितने डॉलर के निर्यात का लक्ष्य रखा है? According to foreign trade policy 2023-24, government has targeted the export of how many dollar? तो how much dollar बताना है बाय the end of 2030, 2030 तक। यहाँ पर राइट आंसर जो बनेगा दोस्त वह हो जाएगा दो ट्रिलियन डॉलर की बात की गई है, दो ट्रिलियन डॉलर। ठीक है, तो विदेश व्यापार नीति है इसके अनुसार वर्ष 2030 तक, ठीक है, 2030 तक जो है तेईस चौबीस, थोड़ा हिंदी में यहाँ पर गलत लिखा, तो जो आपकी जो फॉरेन ट्रेड पॉलिसी है, विदेश व्यापार नीति है तेईस चौबीस, इसके अनुसार जो है वर्ष 2030 तक जो है कितना डॉलर निर्यात का लक्ष्य रखा गया है, तो दो ट्रिलियन डॉलर है, याद रखिएगा। हिंदी में थोड़ा यहाँ मिसप्रिंट। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि बजट 2023-24 के अनुसार सरकार की अधिकतम जो प्राप्तियां हैं वह कहाँ से हैं? तो बजट में जो सरकार की अधिकतम प्राप्तियों की बात की गई, यानी सबसे ज़्यादा पैसा कहाँ से आएगा? सबसे ज़्यादा तो आप जानते हो ब्याज भुगतान है। जब सबसे ज़्यादा ब्याज भुगतान है तो पैसा भी क्या है, लोन से ही लिया गया होगा, उधार और अन्य देयदारियाँ हैं, तो उधार और अन्य देवताओं से है। ठीक है, देवता नहीं, देवता वगैरह तो हिंदी में पढ़ते, देवताएं हैं ना, लाइबिलिटीज अदर, तो बारोइंग्स एंड अदर लाइबिलिटीज हैं। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी राइट आंसर बन जाएगा। बाकी जो टैक्स से पैसा आप आता है सरकार के पास, तो टैक्स में सबसे ज़्यादा कौन सा टैक्स है, तो इनडायरेक्ट टैक्स में जो आपका गुड्स एंड सर्विस टैक्स है वहाँ पर आता है पैसा सबसे ज़्यादा। आगे आप देखो, अगला है आपका मार्ग।
मार्ग जो है एक प्रकार का पोर्टल है जिसको निम्नलिखित में से किसके लिए डिज़ाइन किया गया है? Marg is a portal designed for. तो मार्ग जो पोर्टल है ये department for promotion of industry and internal trade D P I I T. तो D P I I T जो आपका डिपार्टमेंट है किस मिनिस्ट्री के अंदर, तो ये कॉमर्स एंड इंडस्ट्री है, ministry of commerce and industry का जो डिपार्टमेंट आता है D P I I T, department for promotion of industry and internal. तो इसी के द्वारा जो है एक पोर्टल को लॉन्च किया गया है जो कि एक नेशनल मेंटरशिप प्लेटफॉर्म है बाय स्टार्टअप इंडिया। तो सिंपल सी बात, क्या रा-, राइट आंसर होगा यहाँ पर स्टार्टअप मेंटरशिप के लिए है। ऑप्शन यहाँ पर आपका बी सही जवाब बन जाएगा। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है कि आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार वित्तीय वर्ष 2023-24 में कृषि एवं संबद्ध गतिविधियों की जो वृद्धि दर है वह कितनी प्रतिशत रहेगी? तो अकॉर्डिंग टू इकोनॉमिक सर्वे 2022-23 the growth rate of agriculture and allied activities will be in financial year 2023-24। तो कृषि एवं संबद्ध गतिविधियों की जो वृद्धि दर है आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार कितना प्रतिशत बताया गया है, यहाँ पर राइट आंसर बन जाएगा। तो यहाँ पर राइट आंसर बनेगा 3.5% है, 3.5%। अगला है कि बजट 2023-24 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है और बताना है कि सही कथन क्या होगा। Find the correct statement. तो बजट में राजकोषीय घाटा कितना अनुमानित है? 5.9% है फिस्कल डेफिसिट। पहला कथन बिल्कुल सही है। दूसरा है कि द डिपॉजिट जो लिमिट्स है according to the senior citizen saving scheme has been increase from 15 lakh to 30 lakh है। ठीक है, तो वरिष्ठ नागरिक जो बचत परियोजना के मुताबिक जो जमा सीमा है वो 15 लाख से बढ़ाकर 30 लाख कर दी गई है। तो जो मैक्सिमम लिमिट है 15 लाख थी, अब बढ़ाकर कितना कर दिया है? 30 लाख रुपए। तो दोनों की दोनों बातें बिल्कुल सत्य हैं। ठीक है, तो जो आपका सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम है इसके तहत मिनिमम 1000 और मैक्सिमम कितना? 30 लाख रुपए। दोनों की दोनों बातें बिल्कुल सत्य हैं। ऑप्शन यहाँ पर सी राइट आंसर बनेगा। नेक्स्ट है कि नीति आयोग के नए सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as a new CEO of NITI Aayog. तो सिंपल जवाब राइट आंसर आपका ऑप्शन बी बन जाएगा, बी वी आर सुब्रमण्यम है। ठीक है, तो 25 फरवरी 2023 से ये आए हैं नए अपॉइंट। आगे बढ़ते हैं, इसके पहले जो ऑप्शन ए दिख रहा परमेश्वर अय्यर रहे। आगे मार्च 2023 में वैश्विक मोटा अनाज सम्मेलन जो आयोजित किया गया था वो कहाँ? In March 2023 global millets conference was held in. तो आपने देखा कि जो Indian Institute of Millets Research वो हैदराबाद तेलंगाना में है, तो आप वहीं लगा के न चले आइएगा, ठीक है। तो मार्च 2023 में जो वैश्विक मोटा अनाज सम्मेलन आयोजित किया गया था वो नई दिल्ली में। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी राइट आंसर बन जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है। आई आर आई जो कैंपस है पूसा न्यू दिल्ली में जो है हुआ था। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न नंबर 16 है कि फरवरी 2024 में कौन सा देश डब्ल्यू टी ओ के तेरहवें मंत्री सम्मेलन की अध्यक्षता करेगा? कौन सा देश है? इन फरवरी 2024 which country will be the president of thirteenth ministers conference of W T O? तो डब्ल्यू टी ओ का जो तेरहवां मंत्री सम्मेलन है इसकी अध्यक्षता किसके द्वारा की जाएगी, कौन सा देश है अध्यक्षता करने वाला? तो फरवरी 2024 में होनी है, तो होस्ट कंट्री आपको बताना है कौन सी होगी। तो होस्ट कंट्री कौन सी होगी? सिंपल सी बात, यूनाइटेड अरब अमीरात इन अबू धाबी होगा, 26 फरवरी को होने वाली है, ठीक है। ऑप्शन यहाँ पर आपका ही राइट आंसर बन जाएगा, संयुक्त अरब अमीरात, यूएई, यूनाइटेड अरब अमीरात। और आप लोग कमेंट करिए कि डब्ल्यू टी ओ का मुख्यालय कहाँ पर है, इस्टेब्लिश कब हुआ था डब्ल्यू टी ओ। अगला, खरीफ सीजन के लिए जो एम एस पी की घोषणा है इसके अनुसार पिछले सीजन की तुलना में किस अनाज की कीमत में सबसे अधिक वृद्धि हुई है? तो सबसे ज़्यादा जो एम एस पी बढ़ाई गई खरीफ सीजन की वो किस फसल की है, आपको यहाँ पर बताना है। सबसे ज़्यादा जो है वृद्धि देखी गई है किस फसल में? धान है, तिल है, मक्का है, मूंगफली है, कौन सा है? चार ऑप्शन आपके पास दे रखे हैं। तो इन चारों में आपको देखो, वैसे तो सबसे ज़्यादा जो वृद्धि देखी गई वो मूंग है आपका, मूंग है, किसमें? मूंग, ठीक है। तो मूंग में जो है सबसे ज़्यादा है वृद्धि पिछले के मुकाबले। बाईस तेईस के सीजन में रहा है सतहत्तर सौ पचपन, फिर बढ़कर के मूंग का हुआ पचासी अट्ठावन। तो वृद्धि आप देखेंगे तो दस दशमलव तीन पाँच की परसेंट की वृद्धि दिख रही है। वहीं पर अगर शीशम की बात की जाए तो शीशम जो है अठहत्तर सौ तीस रहा है, अठहत्तर सौ तीस, इसको बढ़ाकर तिरासी, छियासी सौ पैंतीस किया गया। तो छियासी सौ पैंतीस होगा तो इसमें वृद्धि होगी दस दशमलव दो आठ की। तो मूंग रहा पहले पर, दूसरे पर शीशम था यानी तिल, ठीक है। तो शीशम आप जो है लगाइएगा, राइट आंसर यहाँ पर आपका ऑप्शन बी सही जवाब बन जाएगा, ठीक है। तो मूंग है, शीशम है, उसके बाद कॉटन रहा है। परसेंटेज इंक्रीज देखें तो ये दस दशमलव तीन के साथ रहा है, बाकी सब सिंगल डिजिट में ही रहे। तो मूंग, शीशम, फिर उसके बाद आपका कॉटन लॉन्ग स्टेपल वाला, ठीक है। तो यहाँ राइट आंसर आप शीशम लगाइएगा। अगला प्रश्न आपका है, भारत अपने किस पड़ोसी देश को मैत्री पाइपलाइन के तहत डीजल की आपूर्ति कर रहा है? मैत्री पाइपलाइन का संबंध किस कंट्री के साथ है भारत का? यहाँ पर राइट आंसर बन जाएगा option D, Bangladesh, Maitri pipeline. Next है कि मार्च 2023 में पांचवा एशियाई व्यापार सम्मेलन 2023 कहाँ पर आयोजित किया गया?
ये पांचवा जो एशियाई व्यापार सम्मेलन रहा है 2023, यह जो है आपका मलेशिया की जो राजधानी है कुआलालंपुरम, यहाँ पर हुआ है। ऑप्शन यहाँ पर आपका बी राइट आंसर बन जाएगा। अंतिम प्रश्न है कि विश्व प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2023 के अनुसार भारत का जो स्थान है वह कौन सा है? According to world competitiveness index 2023 है, इसके अनुसार इंडिया की रैंक आपको बताना। तो पहला नंबर तो आपको मालूम होना चाहिए कि जो वर्ल्ड कॉम्पिटिटिव इंडेक्स है किसके द्वारा जारी किया जाता है। तो ये जो है the international institute for management development है, आईएमडी। तो आईएमडी जो है पब्लिश करता है और पैंतीसवां एडिशन रहा है 2023 में। यहाँ पर इंडिया की जो पोजीशन है वो चालीसवें स्थान पर है। ऑप्शन यहाँ पर आपका बी सही जवाब बन जाएगा। वहीं पर टॉप कंट्री की अगर बात करेंगे टॉप थ्री की, तो पहले नंबर पर डेनमार्क है, दूसरे पर जो है वो आयरलैंड है, दूसरे पर आयरलैंड है और तीसरे पर जो है वो स्विट्जरलैंड है। तो इन्हीं बीस प्रश्नों के साथ पूरी का पूरा आपका दूसरा जो क्लास टेस्ट रहा करंट अफेयर्स का कंप्लीट हो जाता है। पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, ज्वाइन नहीं की तो ज्वाइन कर लीजिए दोस्त। और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा क्योंकि आपकी सब्सक्रिप्शन हमारी ताकत है। पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिए। Thanks for watching.